हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। चलते हैं आपके अपने चैनल TECHNICAL ALOK में। आज आप लोगों से बात करें कि, कि आप जेपीजी फाइल और पीडीएफ फाइल को कैसे रिसाइज करेंगे, यानी उसका साइज आप कैसे कम करेंगे। कभी-कभी फॉर्म फिल हम करते हैं mobile से या सिस्टम से, तो ज़्यादातर हमारे फ्रेंड जो है आजकल mobile से ही अपना फॉर्म फिल कर ले रहे हैं। तो फॉर्म में हमारा जो है कुछ केबीज में प्रतिबंधित रहता है कि आप इतना ही केबी में फ़ोटो या डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, तो उसमें समस्याएं आ जाती है। तो आप कैसे अपना जो है जेपीजी फ़ोटो हो या आपका पीडीएफ फाइल हो, तो उसको कैसे आप उसका साइज़ जो है छोटा कर सकते हैं, यानी उसका साइज़ आप कम कर सकते हैं। तो इसके लिए हम चलते हैं अपने mobile स्क्रीन पर। Mobile स्क्रीन पर चलने से पहले बता दें कि हमारे चैनल TECHNICAL ALOK को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर दें और ऐसे ऐसे वीडियो के लिए हमारे बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर दें, क्योंकि हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं mobile स्क्रीन पर और आप लोगों को बताते हैं कि अपना जेपीजी फाइल और पीडीएफ फाइल का साइज आप कैसे कम करेंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं अपने mobile स्क्रीन पर। Mobile स्क्रीन पर आने के बाद हम चलेंगे अपने ब्राउज़र में। आप कोई भी ब्राउज़र यहाँ से ओपन कर सकते हैं। हमारे पास क्रोम ब्राउज़र है, आप भी ज़्यादा क्रोम ब्राउज़र का ही यूज करें। तो हम यहाँ से इसमें टाइप करेंगे। देखिए पहले से हम टाइप करके रखे हुए हैं अपना जो है हम ज़्यादातर फ़ोटो या पीडीएफ जो है जेपीजी फाइल इसी से कन्वर्ट करते हैं, इसी से उसका साइज कम करते हैं। तो इसमें आपको कोई दिक्कत ना होगी। आप इससे अपना जो है जेपीजी फाइल जो है जेपीजी फ़ोटो डॉक्यूमेंट आप इससे जो है रिसाइज कर सकते हैं। तो देखिए इसमें आपको टाइप करना है reduce image size, reduce image size इस पर टाइप जैसे कीजिएगा और ओके कीजिएगा। देखिए ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। Resize image online, reduce JPG, BMP, GIF, PNG image आप लोग इससे जो है रिसाइज कर सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए जैसे ही हम इस पर क्लिक किए तो आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जो दिख रहा होगा सेलेक्ट इमेज, यानी आप इसमें अपना इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका इमेज यहाँ P, JPG, PNG या जो भी हो, जेपीजी हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। आप जो भी फ़ोटो का साइज छोटा करना है यानी उसका साइज कम करना है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। देखिए हम यहाँ से जो है अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर रहे हैं। फाइल में आकर के हम यहाँ से अपना जो है फ़ोटो, कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर ले रहे हैं। तो देखिए हम यहाँ से कोई भी फ़ोटो एक सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम एक थंबनेल बना कर रखे हैं, यही फ़ोटो जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए। तो इसका साइज आप लोग देख रहे होंगे कि छियालीस पॉइंट सेवन नाइन के बी में है।
तो इसको हम यहाँ से सिलेक्ट कर लिए। अब आपको कितना इसका क्वालिटी जो है डाउन करना है, कितना एमबी में चाहिए, आप यहाँ से इसका क्वालिटी जो है थोड़ा कम कर लीजिएगा। इमेज तो सिलेक्ट हो गया। उसके बाद नीचे आकर के आप जो है इसमें 40 या जो भी आपको जैसा आपका फ़ोटो है जिस क्वालिटी में चाहते हैं आप, आप यहाँ से क्वालिटी में 100 होता है, लेकिन आप जो है इसका क्वालिटी कम करें, जितना आपको इसको रिसाइज करना है 50, 60, 70% आप परसेंटेज में आपका जो भी फोटो है उसका स्टोरेज चेक करके आप यहाँ से उसको जो है इसका क्वालिटी जो है रिसाइज कर सकते हैं। इससे आपका क्वालिटी डाउन भी नहीं होगा, फ़ोटो या डॉक्यूमेंट का आपका क्वालिटी सेम ही सेम रहेगा, थोड़ा सा ही अंतर पड़ेगा। तो यहाँ से हम जो है क्वालिटी 40 कर दिए। उसके बाद देखते हैं कि देखिए हमारा फ़ोटो छियालीस पॉइंट सेवन नाइन के बी में है। हम यहाँ से रिसाइज पे क्लिक कर लेंगे। रिसाइज पे क्लिक करने के बाद यहाँ आप लोग देख रहे होंगे कि छब्बीस पॉइंट थ्री सिक्स के बी में हमारा फ़ोटो जो है आ गया है। हम इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही हम डाउनलोड करेंगे तो आप लोग का फ़ोटो जो है यहाँ से डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो देख रहे हैं क्वालिटी सेम है, आपका फ़ोटो का स्टोरेज जो है आधा से भी कम हो गया, लेकिन फ़ोटो का क्वालिटी सेम ही सेम है। तो ऐसे ही आप जो है इसको यूज करके अपना फ़ोटो का साइज जो है जेपीजी फाइल का साइज आप जो है कम कर सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे पीडीएफ फाइल को आप कैसे जो है रिसाइज कर सकते हैं। तो उसके लिए भी आपको अपने जो है कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आपको वो कोई भी ब्राउज़र हो सकता है, तो हम तो क्रोम ही यूज ज़्यादा करते हैं, तो क्रोम ब्राउज़र हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। इसमें हम जो है टाइप करेंगे रिड्यूस पीडीएफ साइज। तो आप लोग इसमें रिड्यूस पीडीएफ साइज पे हम क्लिक कर देंगे। आप लोग टाइप कर लीजिएगा, हम पहले से टाइप करके इसमें रखे हुए थे कि आपका ज़्यादा समय हम न लें। उसके बाद यहाँ से खुलकर आ जाता है compress large PDF file the original PDF converter, यानी आपको ओरिजिनल पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट कर, इसका क्वालिटी कोई विशेष यहाँ पे जो है कम नहीं होगा, सेम सेम क्वालिटी में साइज कम कर सकते हैं। तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद सेम वैसे ही था जिस जो जिसके पहले आपको हमने जेपीजी फाइल को कन्वर्ट करने को यानी साइज रिसाइज करने को बतलाया हुआ था, उसी प्रकार इसमें भी सिलेक्ट फाइल कर लेना है। तो हम यहाँ से फाइल पे आ जाएंगे। फाइल पे आने के बाद सबसे नीचे आप लोग को एक पीडीएफ फाइल दिख रहा होगा, इस पीडीएफ फाइल को हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। आपको यहाँ से मिल जाता है हाई, मीडियम और लो, तो हम लो पे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। लो पे क्लिक करने के बाद हम कंप्रेस पे क्लिक करेंगे।
कंप्रेस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा जो है पीडीएफ फाइल यहाँ से कंप्रेस हो रहा है और ये इक्यावन एम बी, इसको हम बार बार कंप्रेस कर दिए हैं तो ये इक्यावन एम बी से नीचे कंप्रेस नहीं हो पा रहा है। तो पीडीएफ फाइल इससे ज़्यादा जो है कंप्रेस नहीं होता, इससे ज़्यादा हो इसका साइज आप कम नहीं कर सकते। तो हमारे पास दूसरा पीडीएफ नहीं है, इसीलिए हम इसको यहीं पे दिखा रहे हैं। आप यहाँ से सिलेक्ट करके अपना पीडीएफ फाइल जो है कन्वर्ट कर सकते हैं, माने यानी इसका साइज जो है रिसाइज कर सकते हैं, इसका साइज जो है कम कर सकते हैं। ऐसे ही आप क्रोम ब्राउज़र से अपना जो है जेपीजी फाइल या पीडीएफ फाइल का जो है रिसाइज कर सकते हैं, उसका जो है साइज आप कम कर सकते हैं। तो ये वीडियो हमारा कैसा लगा हमारे comment सेक्शन में बताएं और हमारे चैनल TECHNICAL ALOK को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को जरूर ही प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसे ऐसे नॉलेजफुल वीडियो हम हमेशा लाते रहते हैं, तो हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।